Balika Vadhu season two episode one. इस कहानी के पिछले भाग को आप सबका बहुत प्यार मिला था, पर क्या आप सब इस कहानी को भी वही प्यार देंगे? दोस्तों, प्यार देंगे तो कहानियां यूं ही चलती रहेंगी और चलते रहने का नाम ही तो जिंदगी है। एक ऐसी ही जिंदगी आपकी सीता ने अपने हाथों से बनाई थी। सीता एक आलीशान घर के बाहर खड़ी होकर उस पर मिट्टी का तेल छिड़क रही थी। सीता की आंखों में रोष, दर्द, पीड़ा, नफरत सब एक साथ नजर आ रहा था। मगर इतने सुंदर आशियाने को सीता जलाने पर क्यों तुल रही थी? और फिर सीता ने माचिस जला ली। पर सीता ऐसा क्यों कर रही थी? कुछ घंटों पहले रेखा और विजय काफी लंबे समय के बाद आज अकेले एक दूसरे के साथ सफर पर निकले थे।
अब जाकर औलाद की जिम्मेदारियों से मुक्त हुए हैं रेखा। कितना सुंदर मौसम है बाहर।
जिम्मेदारियों से भी कभी आजादी मिलती है क्या भला? अभी तो लंबे समय तक ये परिवार संभाल कर चलना है जी। सीता बेचारी अभी कच्ची ही तो है, हंसने खेलने के दिन में इतना सब देख चुकी है। ना बाबा ना, अब मैं चाहती हूँ वो जिए और मैं घर संभालूं। लंबी पारी खेलनी बाकी है अभी विजय बाबू।
बूढ़ी हो रही हो और कितनी लंबी पारी खेलोगे तुम। <laughs>
हटो जी, बूढ़े होंगे आप, मुझे तो अभी पचास बरस और जीना है। तभी अचानक गाड़ी की स्पीड कंट्रोल से बाहर हो जाती है और पलक झपकते ही रेखा के सपनों के साथ वह गाड़ी भी सड़क पर बिखर जाती है। चारों ओर टूटी गाड़ी के कांच थे। ढेर सारे खून के बीच में वो कांच के टुकड़े मोती की तरह चमक रहे थे और खून से लथपथ एक दूसरे को थामे हुए दो हाथ थे जो रेखा और विजय के थे। रेखा की आंख में आंसू और चेहरे पर हंसी थी। तूने जितना दिया अच्छा दिया भगवान, अब तेरे पास आ रही हूँ। भगवान, मेरी बची हुई उम्र भी मेरे बच्चों को देना।
रे, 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 रेखा, कुछ तो बोलो रेखा, होश में आओ रेखा।
इन सबसे अनजान सीता शर्मन अपने नए आशियाने के बाहर खड़े थे। खूब मेहनत करके दो साल में ही शर्मन ने अपना नया घर ले लिया था। शर्मन, हमारा नया घर, जब माँ बाबा के हाथ में इस नए घर की चाबी देंगे तो वो कितने खुश होंगे।
सीता, आखिर हर मुश्किलों को पार कर हम यहाँ खड़े हैं। इस सफर में हर कदम पर मेरा साथ देने के लिए शुक्रिया।
यूं तो आदमी बहुत ही मजबूत पिलर है, लेकिन जब उसकी पत्नी उसका हाथ थाम लेती है तो वह उस मजबूत पिलर की ना डगमगाने वाली नींव का किरदार अदा करती है। उसी नींव पर आज सीता और शर्मन खड़े थे। दोनों नम आंखों से एक दूसरे की आंखों में अब तक की पूरी यात्रा झांक रहे थे। हाँ शर्मन, पग पग भागने वाली सीता कैसे तुमसे कदम से कदम मिलाते हुए तुम्हारी दोस्त बन गई, देखो।
हाँ, पत्नी से पहले अब सखी ही हो तुम। रानी के विदेश जाने पर उसकी कमी तुमने महसूस नहीं होने दी।
अच्छा जी, तो आपको रानी जीजी की जरूरत महसूस होती थी, हाँ? <laughs> Sharman, for your kind information, she was my जीजी। वो मेरे लिए आती थी, ना कि तुम्हारे लिए। हाँ।
अच्छा बाबा, तुम ही मेरी सखी हो, तब से और आगे तक बस तुम। पर सीता, ये तुम्हारे हाथ में क्या है?
ख्वाब घर, हमारा ख्वाब घर शर्मन। इस आशियाने का नाम बाबू। सीता शर्मन को उसके हाथ में पकड़ी नेम प्लेट दिखाती है, जिस पर लिखा था ख्वाबों का घर। दोस्तों, बालिका बधू से मोहब्बत है तो अभी कमेंट बॉक्स में बताइए आखिर कौन है ये दोनों बच्चे और क्या नाम है इनके। आओ देखिए जरा कौन है कितना फैन बड़ा। <laughs> We are waiting for your comments.
बाबा, ये माँ क्या कर रही है?
माँ, क्या ये हमारा घर है?
हाँ बच्चों, ये हमारा घर है, ख्वाबों का घर। शर्मन इस नए घर में पहला पाँव माँ जी ही रखेंगी। और सीता शर्मन मिलकर ख्वाबों के घर को दीवार पर लगाकर उस पर कील ठोकने लगते हैं। तभी सीता की उंगली में चोट लग जाती है और वह वहां से खून की बूंद टपक कर ख्वाबों के घर पर आकर गिरती है। आह माँ! और अचानक शर्मन के पास फोन बजता है।
नहीं नहीं नहीं, सीता नहीं, स, स, सी, वो।
शर्मन की आंखों में आंसुओं का दरिया था। वो आंखों ही आंखों में सीता से बहुत कुछ कह देता है और सीता भी रो उठती है। उसके हाथ से वह सुंदर नेम प्लेट नीचे गिरती है और टूट जाती है। सीता शर्मन बच्चों को उठाकर फटाफट कहीं निकलते हैं। एक पल खुशी और एक पल इतना गम। आखिर अब कैसी गाज गिरने वाली थी इस परिवार पर। सीता शर्मन दौड़कर अस्पताल पहुंचते हैं। रेखा आईसीयू में जिंदगी और मौत के बीच लड़ रही थी।
माँ, ये सब नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा।
मगर सीता तो रेखा को देखकर एकदम ही सुन पड़ गई थी। हट, ऐसे नहीं करते हैं, जाने वाले को हमेशा हंसकर विदा करते हैं। आओ बच्चों, पास आओ मेरे, यहाँ बैठो। सीता, बहुत सेवा कर दी तूने, अब कब तक इस बूढ़े इंजन के पुर्जे चलेंगे? मुझे तो वैसे भी जाना ही था। नहीं, ये ठीक नहीं हुआ माँ जी, आपके बिना सब सूना है। वो रसोई के मसाले, वो पौधों की रंगत, वो जो रात की रानी आपने कल ही लगाई थी, उसमें तो फूल आना भी, भी बाकी है। नहीं नहीं नहीं, ये सब सपना है, सब सपना है सीता। माँ जी को इतना दर्द नहीं हो सकता। दर्द पर तो सिर्फ तेरा अधिकार है सीता। शांत हो जा सीता, मेरे दोनों नील कमलों को तुझे ही तो संभालना है अब। ये ले घर की चाबियां। हाँ, थोड़ा सा खून लगा है, उसे मेरी साड़ी से साफ कर ले। वो कटफट गई ना बेटा मेरी बॉडी। कमबख्त कैसी जिंदगी है। बचपन में चोट लगने पर माँ की एक जादुई फूंक से ठीक हो जाते थे, और आज इन महंगे उतरू फुतरू से भी जान नहीं बच पा रही है बेटा।
ऐसा नहीं है कि मैंने मेरे बच्चों के लिए कोशिश नहीं की। बेचारे तेरे बाबा तो मुझे बचाने को बहुत चीखे भी, पर अब यमराज नजर आने लगे हैं सीता। तब विजय भी पट्टी करवाकर व्हील चेयर पर आता है।
किस मनहूस घड़ी में घर से निकले थे रेखा, तेरे बिना ये बची हुई मेरी जिंदगी बड़ी ही बासी फीकी सी हो जाएगी।
और अचानक रेखा की पल्स रेट हाई हो जाती है।
माँ, माँ, नहीं, मेरी माँ।
अभी मरी नहीं हूं नालायक, सुन मेरी बात, अब अगर मेरी सीता को छोड़ बाहर किसी भी मेनका के चक्कर में आया ना, तो सीता मेरी परमिशन है तुझे, तू भी कोई ढूंढ ही लेना। माँ जी, बर्दाश्त नहीं कर पा रही हूँ, सीना बहुत दुख रहा है माँ जी, हमें अकेला ना छोड़ो। माँ जी, मैं भीख मांगती हूँ यमराज से, मत ले जाओ मेरी माँ जी के प्राण, चाहे तो मेरे ले जाओ। वैसे भी मुझे जो कुछ देखना था मैं देख चुकी हूँ, अब बस। <laughs> सीता कभी बदल थोड़ी ही सकती है, उतनी ही सीधी उतनी ही सरल जब पहली बार घर में आई थी तो तेरे बाबा की डांट पर सहम गई थी। छोटी सीता विजय की छोटी सी डांट पर डर के मारे शर्मन के कमरे में दुबक गई थी। ना ही खाना खाया ना ही बाहर निकली। रेखा समझ गई थी। तब रेखा और विजय ने जाकर खुद सीता को मनाया और बाहर लेकर आए। अरे मेरी चांदा चकोरी, नाराज नहीं होते बिटिया, जैसे वहां तेरे बाबा हैं वैसे ही ये भी बाबा ही हैं, इनकी डांट में भी प्यार ही होता है।
क्या बाबा दो दो बाबा हो सकते हैं?
क्यों नहीं हो सकते? अच्छा मेरी गलती थी नन्ही सीता, मुझको माफ कर दो। लो पकड़े कान।
<laughs> पर बाबा तो कान पकड़ने के बाद घोड़ा बनकर अपनी पीठ पर बैठाते थे।
और विजय हंसता हुआ घोड़ा बनता है और रेखा हंसते हुए सीता को विजय की मजबूत पीठ पर बिठा देती है। पूरे घर में सीता की हंसी की किलकारी गूंज रही थी। तुझे क्या पता शर्मन, अपनी बेटी की तरह बड़ा किया था हमने सीता को। चलो मेरे जाने का अब टाइम हो रहा है। अरे नालायको, मरते हुए इंसान से भी कोई इतनी पकड़ पकड़ करता है क्या? सब रोते हुए बाहर जाने लगते हैं। तभी रेखा सीता का हाथ थाम लेती है। तू नहीं जा सीता, तुझसे मुझे एक जरूरी बात करनी है। सीता और रेखा कमरे के भीतर ही थे और आईसीयू का दरवाजा बंद होता है। नहीं माँ जी, जो आप चाह रही हैं वो कैसे हो सकता है? वादा कर सीता, वादा कर। और रेखा सीता के सामने ही दम तोड़ देती है और सास बहू का ये किस्सा यहीं खत्म। वो माँ जी चली गई शर्मन, वो चली गई। सीता बदहवासी में लड़खड़ाती सी अपनी उसी आशियाने के बाहर आती है और उसे रुआसी अखियों से देख बगीचे के झूले पर बैठती है। जिस माँ के लिए वो घर लिया, जब वो माँ ही नहीं तो जैसे अब शकुनी आशियाने का मैं क्या करूंगी? तुझे भी मेरी माँ की चिता के साथ जल जाना चाहिए। जल जा, जल जा। सीता घर को जलाते हुए खुद भी आग के पास खड़ी हो गई थी।
<laughs> ड्रामा, ड्रामा लिख रहा है ना तू मेरी जिंदगी में भगवान। हाँ अच्छा भला वो रोज की तरह जी ही तो रही थी, पर मैंने उन्हें डेट पर बाहर जाने की जिद की। इस अभागी सीता ने इन चंद घंटों ने सब बदल दिया।
सीता शर्मन से कुछ देर पहले बात करती हुई।
हाँ शर्मन, आज माँ जी और बाबा को मैंने बाहर घूमने को कहा है, तो इसी बहाने मैं तुम्हारे साथ नए घर में माँ बाबा के वेलकम की तैयारी करने चलूंगी।
तभी रेखा की आवाज आती है, अरे बिटिया, मैं जरा सा बाहर ही तो जा रही हूँ, इतना बड़ा बैग क्यों पैक कर दिया है?
अरे बाहर नहीं, डेट पर भेज रही हूँ मैं आपको बाबा के साथ डेट पर माँ जी। और ये सभी अलग चीजें हैं, ये देखिए, कम प्यास लगे तो ये नींबू पानी, थोड़ी ज्यादा लगे तो ये ग्लूकोज का पानी, और कहीं ज्यादा वक्त लगे तो ये शीतल सादा पानी। इसी डब्बे में आपके लिए काजू, बादाम और अखरोट हैं, आपकी जवानी बढ़ाने के लिए। <laughs> अच्छा, बाबा को रास्ते में एक रोमांटिक गाना तो सुना ही देना।
हट नटखट, इन सब की मेरी उम्र नहीं है। इस बूढ़ी को ये सब खिला पिला कर उसकी उम्र यमराज से भी बड़ी कर दे तू। अरे सीता, ये सब तुम्हारे खाने पीने की उम्र है, मैं तो उबले चावल में भी खुश हूँ। सीता ये सुन रेखा को घूर कर देखती है।
बाज नहीं आओगे ना आप? क्या मैं आपको सिर्फ उबले चावल के लिए छोड़ूंगी? माँ जी, इस घर पर सदैव आपकी छत्र छाया बनी रहे, इसके लिए जो सेवा करनी चाहिए मैं सब करूंगी। पर पता नहीं बढ़ती उम्र के साथ आप बड़े लोगों में क्या हो जाता है। जब कहो कि आ जाओ माँ बाहर चले, तब बोलेंगे नहीं बेटा, इन सब की हमारी उम्र नहीं है, जाओ तुम ही हो आओ।
अरे अरे बिटिया, थम जा, थम जा बिटिया। पर सीता तो एक्सप्रेस की तरह बिना थके बिना रुके बोले जा रही थी।
अगर इनसे पूछो कि क्या खाना है माँ जी, क्या बनाऊं, तो बोलेंगे बेटा जो तुम बच्चे खुश होकर खाओ वही बना लो, मुझे तो दो निवाले ही खाने हैं बस।
रेखा तो सीता की डांट से सहम ही रही थी। तभी सीता रेखा को कंधों से थाम बिस्तर पर बिठा देती है।
श्श्श, अभी कुछ खत्म नहीं हुआ, सब बचा है आपका रेखा माँ। हमारे घर का सबसे बड़ा बच्चा हो ना आप, तो मेरी सुननी ही होगी। और वो आप क्या बोलती हैं, ये ओढ़ने पहनने खाने और जीने की मेरी उम्र थोड़ी ही रह गई है। तो सुनो रेखा कुमारी।
कुमारी, एक सांड जैसा बड़ा बेटा है मेरा, पोता पोती है, और तू मुझे कुमारी बना रही है। सीता पगला गई है तू, एकदम पगला।
रेखा कुमारी जी, ये गमली सी जिंदगी है जो इसे खून पसीने, उखड़ती नींद और ना थकने वाले शरीर सींच सींच कर अपने बगिया तो बना दिया। बगिया में जब बारी खुद टहलने की आई तो आपको किससे टिकट खरीदनी है? आप इस सुंदर बगिया की जिंदगी की मालिक हो। हम जो हैं वो आपकी ही तो देन है। ये सीता आपके साथ और सपोर्ट के बिना वो छुई मुई सी बालिका वधू बनकर ही रह जाती। माँ जियो और हम बच्चों के साथ जियो।
रेखा सीता को टुकुर टुकुर देखती जा रही थी और सोच रही थी कि इतनी बड़ी कब हो गई है सीता। लेक्चर खत्म हो गया हो तो वो मेरी बस छूट जाएगी बिटिया, मैं जाऊं क्या? तो खुद ही तो मुझे तेरे बाबा के साथ डेट पर भेज रही थी, अब खुद ही रोक रही है।
हाँ, क्या बोला? बस? हाँ माँ जी तो गाड़ियां खड़ी है, पर आपको बस में तकलीफ पानी है। आप समझ क्यों नहीं रही हैं? मैं अपनी सास को यहाँ की सबसे चटक मटक सास की तरह देखना चाहती हूँ। हाँ पर जाओ यार, मुझे बात नहीं करनी आपसे, जाओ।
अरे बिटिया, अरे मेरी सीता, चल ठीक है, गाड़ी से चली जाती हूँ। ओ जी, आज हमारी लाडो मुझे सेठानी बनाकर ही छोड़ेगी। मगर सीता तो रूठ चुकी थी। वह जा रही रेखा को पलटकर भी नहीं देखती और अंदर चली जाती है।
माँ जी भी ना प्यार से कोई बात नहीं समझती हैं। ओहो, इतना ही तो समझना है कि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ और आपको हर तकलीफ से बचाना चाहती हूँ। अब नए घर में ले जाऊंगी तो वहां तो महारानी की तरह रखूंगी आपको, सीता की महारानी सास। <laughs>
कहते हैं ना, कहीं जा रहे किसी अपने से कभी रूठना नहीं चाहिए। क्या पता वो सांझ को लौटकर भी आए या ना। शायद सीता को वो रूठना उम्र भर का दर्द बन चुका था।
माँ जी, सब मेरी वजह से हुआ ना, सब कुछ। मैं खुद को कैसे माफ कर सकूंगी माँ जी? आपकी चीखें मुझे सुनाई दे रही हैं। मैं आप तक आ रही हूँ माँ, माँ जी आ रही हूँ मैं।
सीता जलते हुए घर को देखकर हंस रही थी। वह खुद भी आग के बीच में खड़ी थी। तभी शर्मन आग बुझाकर सीता को खींचकर अपनी बाहों में थाम लेता है।
सब ठीक हो जाएगा सीता, सब ठीक हो जाएगा।
माँ, क्या ये हमारी शैतानी की वजह से हुआ है?
नहीं बच्चों, कुछ भी किसी की वजह से नहीं हुआ है। आओ घर चलो, सब ठीक हो जाएगा।
इस डरावने मंजर को दस साल बीत चुके थे। सीता शर्मन की बाहों में खड़ी होकर उसकी टाई ठीक कर रही थी।
हम्म, आज तो महक रही हो तुम, मन मचल रहा है मेरा।
बाबू, इसका मतलब मैं रोज महकती नहीं, बदबू मारती हूँ। हाँ
सीता यार, तुम्हारे साथ रोमांटिक होने का ट्राई कर रहा हूँ। आओ ना, बच्चे भी बाहर हैं अभी।
तभी सीता के पेट में ऐंठन होती है।
आह, माँ, ये दर्द,
वही वाला दर्द है क्या?
हम एक दिन मर जाऊंगी इस दर्द से।
नहीं सीता नहीं, हम अच्छे डॉक्टर के पास चलेंगे।
इसका कोई इलाज नहीं है बाबू, कोई इलाज नहीं है।
अरे प्यारी बिटिया सीता, जरा इधर आ तो।
बाबू हटो, माँ जी बुला रही है, मुझे जाना है।
सीता पर बात तो सुनो।
और सीता बिखरी साड़ी के साथ ही दौड़कर मंदिर की ओर जा रही थी। तभी पहले से ज्यादा बूढ़ा हो चुका विजय शर्मन को परेशान देख उसके कंधे पर हाथ रखता है। बेटा बाप का हाथ पड़ते ही फबक फबक कर रोने लगता है।
क्या हुआ शर्मन? माँ के गुजरने के बावजूद भी सीता को माँ की आज भी आवाज सुनाई देती है। वो माँ की मौत का जिम्मेदार खुद को ठहराती है बाबा। मुझे कभी कभी उसकी बहुत फिक्र होती है, बहुत फिक्र, बहुत फिक्र। <laughs> फिक्र मत कर, जल्दी भगवान किसी को सब ठीक करने भेज देगा।
तभी दरवाजे की घंटी बजती है। सबका ध्यान एक टक दरवाजे की ओर। रैन बसेरा बस्ती में एक छोटे से घर के बाहर बंद दरवाजे के बाहर बैठी एक नन्ही बच्ची घुटनों को जमीन में धंसाकर रोती हुई अखियों से दोनों हाथों को जोड़े विनती कर रही थी, भीख मांग रही थी।
माँ, कोई मदद करो, कोई तो मदद करो मेरी माँ की।
पर बेजान खड़े आसपास के सब तमाशीन एक एक करके सिया की डबडबी आंखों पर नाउमीदगी के दरवाजे पटकते जा रहे थे।
दरवाजा खोलो, मेरी माँ की मदद करो, हे राम।
पिछले भाग में आपने एक बार फिर सीता की जिंदगी में उथल-पुथल मचते देखी। जब एक अच्छी सास मिल जाती है तो वह आपके घर में सुबह भी खुद उगाती है और रात को सबके साथ साथ उस सूरज को सुलाने के बाद ही सोया करती है। उस चांद को भी लोरी सुना के और सवेरे तुलसी जी की पूजा सबके लिए लिया करती है। वह अच्छी सास बहू को तो खबर ही नहीं होने देती कि दूध वाले भैया का हिसाब कब है या अखबार में हर रोज बासी से ताजी खबर कैसे हो रही है। बेटा बहू बाहर चले गए तो अपने पोता पोती को पंचतंत्र की कहानियों के बहाने से संभाल लेती है ऐसी सास। अगर बहू देर तक सोई है तो कभी उसे तानों से नहीं बल्कि प्रेम भरी आंखों से देखकर कह देती है, थक गई है बेचारी, ये उठे उससे पहले कुछ काम कर लेती हूँ। कहें तो सास के होने से बहुओं की रीढ़ की हड्डी मजबूत हो जाती है। एक ऐसी ही सास यानी रेखा को सीता खो चुकी थी। वह खो चुकी थी खुश रहने की वजह भी, मगर वक्त ने मलहम दी। उसके दोनों बच्चों की किलकारियों शैतानियों से दस बरस बीत गए थे। अब देखिए आगे। आइए कुछ नए किरदारों की आप बीती सुनाते हैं।
मेरी माँ,
कौन है ये लाचार, जानने के लिए चलिए कुछ देर पहले। रैन बसेरा बस्ती में एक मुस्टंडा सा आदमी भीमा हाथ में बड़ा डंडा पकड़े गुस्से से आगे चलता जा रहा था, चलता जा रहा था। ना जाने किसका सिर फोड़ने की तलब लगी थी उसमें, और वह एक बहुत टूटे फूटे कच्चे से मकान में दरवाजे को जोर जोर से पीट रहा था।
हे, दरवाजा खोल, खोल दरवाजा, खोल।
भीमा दरवाजे को लात मारकर तोड़ देता है। भीमा घर में अंदर झांक कर शिकारी निगाहों से इधर उधर देख रहा था कि जरा सी रोशनी में खाट के पीछे दुबकी हुई एक नन्ही सी बच्ची पर उसकी नजर पड़ती है।
कहाँ छिपोगे तुम सब? ए लड़की, कहाँ है वो?
और तभी सिया की माँ जानकी पीछे से आती है और भीमा के पाँव में गिर जाती है। भीमा भाऊ, दे दूंगी, आपके सारे पैसे लौटा दूंगी। इस साल एक टेंडर मिला है, थोड़ी बहुत बिक्री होती ही पैसे चुका दूंगी। पर भीमा को सिर्फ पैसे ही थोड़ी चाहिए थे। भीमा जानकी को बालों से पकड़कर ऊपर उठाता है और उसे दरिंदगी से देखता है। मगर क्या ये भीमा के लिए काफी था? नहीं, वह जानकी की बेटी को भी बालों से खाट के पीछे से दबोच कर निकाल कर उसे भी घूरता है। भीमा भाऊ नहीं, मेरी बेटी नहीं, सिया नहीं।
ओ सिया, जानकी की सिया, तूने तो रामलीला ही रचा रखी है। अरे जानकी, तो तू मेरे पैसे तो चुका देगी, पर तू अगर मेरा मूल है तो ब्याज भी तो किसी से वसूलूंगा ना। हम्म, क्या बोलती हो सिया बिटिया? <laughs>
नहीं भीमा भाऊ नहीं। तभी दरवाजा खुलता है और भीमा सिया को बाहर फेंक कर उसकी माँ के साथ बंद दरवाजे के पीछे चला जाता है।
माँ, माँ, माँ।
सिया हाथ जोड़े बस विनती ही करती रह गई थी। उधर दरवाजे की घंटी बार बार बजने पर भी कोई दरवाजा नहीं खोलता है। सब अपने ही कामों में व्यस्त थे। शर्मन भी जा चुका था। उधर सीता के कानों में पड़ने वाली रेखा की आवाज अब बस सामने टंगी रेखा की हार चढ़ी हुई बेजान तस्वीर में बदल चुकी थी।
माँ जी, इतना बड़ा परिवार इस नालायक सीता के कंधे पर छोड़ गई आप। क्यों माँ जी, क्यों? वैसे तो अक्सर मुझसे बात करती हैं, पर जब कुछ पूछती हूँ तो जवाब क्यों नहीं देती हो? सब मेरी वजह से हुआ था।
दूर खड़े परी और पारस अपनी माँ को दादी से बात करते हुए देख रहे थे।
ये माँ रोज दादी की फोटो से क्यों बात करती हैं?
तभी परी को अपने भाई के साथ मस्करी करने की सूझती है।
मार दे मौके पर चौका परी, दादाजी से लाठी खिलवा दे आज पारस को। <laughs> माँ बेचारी पागल हो गई है पारस, सदमा लगा है ना बेचारी को दादा दादी की मौत का।
क्या दादा दादी की मौत का? पर दादा तो घर में ही है।
हाँ, पर तुझे पता है क्या पारस, सदमे की वजह से ही तो माँ को दादा दादी सुनाई ही नहीं, नजर भी आते हैं। अब देखना, रोज की तरह चाय लेकर जाएंगे बालकनी में, ये कहकर कि आपकी चाय दादाजी।
तो क्या इतने सालों से सब माँ का वहम है? मतलब वो दादा नहीं, दादा का भूत है। नहीं, मैं नहीं मानता।
तो जा यार भाई, तुझे लग रहा है मैं मजाक कर रही हूँ? मैंने फिल्मों में देखा है, और तुझे अगर विश्वास ना हो ना तो ये ले पानी से भरा जग, और जैसे ही माँ चाय दे तो कुर्सी पर पानी फेंक कर देख लेना, वहाँ कोई भी नहीं होगा।
और जैसे ही सीता अपने ससुर विजय को चाय देती है, तभी पारस पानी से भरा जग विजय पर फेंक देता है, जिससे विजय का न्यूज़पेपर, कपड़े, वह खुद पूरी तरह भीग जाते हैं और विजय अपनी लाठी उठाकर उनके पीछे भागता है।
अरे नालायक हो, तुम बाज नहीं आओगे।
वो द, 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 दादाजी वो परी ने कहा था कि आ, आ, आप भूत हो।
<laughs> पारस इडियट, तुझे पागल बनाना कितना आसान है भाई।
परी की बच्ची, तुझे तो मैं छोड़ूँगा नहीं।
परी पारस भाग रहे थे, तभी विजय ने आकर परी के कान खींचे।
हे रे नटखट मुनिया, अपने जीते जागते दादा को ही मार दिया शैतान।
आ, आ, वो दादू जीवित इंसान की मरने की बात करने से उसकी उम्र लंबी होती है ना, इसलिए मैं बोली। आ, मेरा कान दादू, कान दुखता है, सॉरी ना।
<laughs> मेरे घर की खुशियाँ हो तुम दोनों, माफ़ किया।
विजय परी पारस को सीने से लगा लेता है। सीता अपने बच्चों और दादा का यह प्यार देख नम आँखों से मुस्कुराकर रेखा की तस्वीर के आगे हाथ जोड़ती है। तभी उसकी साड़ी का पल्लू आग पकड़ लेता है। अचानक घर की घंटी बजती है और परी के चेहरे का रंग उड़ जाता है।
लगता है केकई दादी लौट आई है। जा परी, दरवाज़ा खोल।
परी दरवाज़ा खोलती है तो सामने कैकई खड़ी थी, जिसे देख परी की सब चमक धुआँ हो गई थी।
क्या सबके सब भाँग के नशे में पड़े थे क्या कहीं? दस घंटे से दरवाज़ा बजा रही हूँ, पर इनको खीखी खीखी के बीच घंटे सुनाई दे तब ना। तीरथ ही गई थी, मरी नहीं थी तुम्हारी ये कैकई, जो सब मनमानी कर रहे हो अपनी।
कैकई परी को देखते ही ज़ोर से घूरती है। पल भर पहले ही चिड़िया सी चहकने वाली परी डरकर चींटी की तरह कोने में दुबकने लगती है। पारस दौड़कर कैकई के गले लगता है।
मेरी दादी आ गई, केकई दादी आप आ गई।
विजय के चेहरे पर भी कैकई को देखकर अलग ही रौनक आ गई थी। आखिर कौन थी ये कैकई और क्या कर रही थी वो इस घर में? आइए देखते हैं। इस बीच सीता आग देख जैसे ही छटपटाती है, आग मंदिर में लग जाती है, पर वक्त पर आग बुझाकर सीता बच जाती है।
सत्यानाश कर दिया, अपने ही घर के मंदिर में आग लगा दी। अरे परिवार को सुरक्षित नहीं रख सकती तो कम से कम अपने भगवान को तो सुरक्षित रख ले सीता। माँ जी आप नाराज़ मत होइए, मैं खुद मंदिर फिर से सजा दूँगी। इस घर को सजाने वाली तो निकल गई,
तू क्या मंदिर खाक सजाएगी? हाँ। तभी बीच में विजय कुछ बोलना चाह रहा था कि कैकई उसे आँख दिखाती है और वो एक कदम पीछे ले लेता है। सीता झुककर कैकई से आशीर्वाद लेती है, पर कैकई सीता को ठोकर मार देती है।
मेरी भाभी को तो निकल ही चुकी है, अब क्या मेरे भाई को भी मार के ही मानेगी?
जी जी, आप क्या बोल रही हैं? दस साल हो गए हैं उस बात को।
दस साल हो गए तो क्या हुआ? इसकी वजह से मेरा भाई विदुर बन गया, मेरा बेचारा शर्मन बिना माँ का हो गया। ये मेरा पारस दादी के प्यार से वंचित रह गया, उसका क्या? मुझे तो इसके कदम पहले से ही ठीक नहीं लग रहे थे। कैकई विजय की दूर की बहन थी। रेखा के बाद कैकई ही इन सब के साथ रहने लगी थी। तभी परी कांपते हाथों से कैकई के लिए पानी का ग्लास लाती है।
तेरे हाथ का छुआ पानी पीने से अच्छा मैं तेजाब ना पी लूँ। पता नहीं किसके पाप को बरसों से बसा रखा है सीता ने।
परी डरते हुए कैकई पर पानी गिरा देती है। कैकई परी को घूर कर देखती है और कपड़े बदलने अंदर चली जाती है। पारस भी अपनी दादी के पीछे पीछे जाता है।
दादी, आप मेरे लिए क्या लाई, क्या लाई?
परी माँ के पास जाती है और उसके आंसू पोंछती है।
माँ, तुम ठीक हो ना? दिखाओ तुम्हारा हाथ, देखो कितना जल गया है।
ए परी, मैंने देखा तूने जानबूझकर माँ जी पर पानी गिराया ना?
हाँ, वो तो मैंने गिरा दिया था ताकि वो पागल दादी मेरी माँ का पीछा छोड़े। जब देखो बोहे चढ़ाकर करती रहती है। सीता तुमने ऐसा किया, सीता तुमने भाभी निगल ली। अरे मेरी माँ कोई एनाकोंडा है जो दादी निगल लेंगी? देखो तो कितनी प्यारी, कितनी मासूम है मेरी माँ तो। माँ सुनो तुम।
बस कर परी, ऐसा नहीं बोलते।
श्श, मेरी सुनो माँ। हे सीता, ये जो राक्षसी रूपी दादी इस घर में रह रही है ना, तुम्हें उससे दबने की कोई जरूरत नहीं है। तुम लड़ो सीते लड़ो, मैं तुम्हारे साथ हूँ।
परी पटर पटर बोल रही थी कि तभी पीछे से कैकई आ जाती है और उसे देख परी की तो सारी हवा ही निकल गई। वह झट से सीता के पीछे छिप जाती है। सीता ये देख मुस्कुराती है। कैकई सीता के सामने ढेर सारी सफेद साड़ियां फेंकती है। सुन सीता, तीरथ के दौरान ये मेरी साड़ियां गंदी हो गई थी, इनको धोना है और मशीन में नहीं, हाथ से धोना, खराब नहीं होनी चाहिए, वरना तेरी खाल नोचकर उसे ही साड़ी बनाकर पहनूंगी। हाँ, जरा सा घर से क्या निकल जाओ, सब अपनी ही मनमानी करने लग जाती हैं। सीता ने कभी सास का ऐसा रुआब नहीं देखा था। जो रेखा उसे रुई के गोले की तरह संभाल कर रखती थी, उसी घर में अब कैकई सीता के शरीर को नागफणी के कांटों जैसी चोट दे रही थी। सब अपने काम में लगे थे कि तभी दरवाजे पर फिर से घंटी बजती है। इस बार पारस ने दरवाजा खोला था। पारस देखता है कि दरवाजे पर नन्ही सी सिया खड़ी है। बटन जैसी आंखें, महीन होठ, माथे भर पर पसीने से चिपकी हुई बालों की लटें, तपती जमीन पर नंगे पांव के साथ सिया हाथों में माटी की गुड़िया थामे थी। पारस उसे देख मुस्कुराता है।
नमस्ते।
कौन है लल्ला दरवाजे पर?
कोई छोटी सी लड़की है दादी।
जरूर भिखमंगी होगी, इनकी भी गैंग कितनी बड़ी वारदातें करने लगी है। हट जा बाबू, हट जा वहां से। अब कैकई अपनी छड़ी उठाकर बिना कुछ पूछे ही सिया के हाथ पर मारती है। ए लड़की, दूर हट मेरे बेटे से, बड़ी नीच है, घर तक मांगने आ गई।
अम्मा नहीं, मैं मांगने नहीं, मैं तो बस ये बेचने आई हूँ। थोड़े पैसे मिल जाएंगे तो आज की दिहाड़ी पूरी हो जाएगी अम्मा।
हट यहाँ से, दोबारा इस घर के आसपास दिखना मत। जिसका घर खानदान का पता नहीं वो बन रहे हैं बिजनेसमैन। हाँ, बड़ी आई टाटा बिड़ला, निकल यहाँ से। नन्ही सिया फूट फूट कर रो रही थी। ये आखिरी घर था जिससे सिया को उम्मीद थी। सीता खिड़की में से सिया को देखती है और अपने पास बुलाती है। बिटिया, तुम्हारे पाँव में चप्पल क्यों नहीं है?
नमस्ते आंटी, मेरे पास चप्पल थी मगर वो पिछले नुक्कड़ पर टूट गई। पर मेरी माँ के पास तो एक महीने से चप्पल नहीं है। अब थोड़े से पैसे आएंगे ना तो सबसे पहले माँ के लिए चप्पल लूंगी।
नाम क्या है तुम्हारा?
सिया, जानकी माँ की सिया हूँ मैं।
सीता सिया के चेहरे की ओर देखती है और उसे लगता है जैसे खिड़की के बाहर उसका ही बचपन खड़ा हो, वैसे ही हाथ में गुड्डा थामे।
लाओ सिया, मुझे दे दो ये गुड़िया और ये लो पैसे और मेरी बिटिया की चप्पल भी।
सिया चप्पल पाँव में पहन उछलती दौड़ती हुई खिलखिलाती सी भाग जाती है। सीता को सिया में अपना बचपन नजर आ रहा था और उसकी आंखें छलक जाती हैं, पर वह जैसे ही पलटती है उसके ठीक पीछे कैकई खड़ी थी। कैकई सीता को क्रोध से देख रही थी। क्या इस बार कैकई का कहर सीता को पूरी तरह जलाने वाला था?
हेलो दोस्तों, आज सीता नहीं, एक माँ आपसे मिलने आई है। यूं तो इंटरनेट पर हजारों शायरियां, हजारों शब्द मिलेंगे माँ के लिए, मगर माँ के प्यार को बताने के लिए बस एक ही शब्द है, ममता। जी हाँ दोस्तों, माँ माँ तभी होती है जब औलाद के लिए ममता होती है। पर माँ ही ममता क्यों दिखाए? क्या औलाद का भी फर्ज नहीं है कि वो अपनी माँ को ये बताए कि वो उससे कितना प्यार करते हैं? ईश्वर ने भी माँ को ऐसा सॉफ्टवेयर लगाकर बनाया है जो बिना कंजूस हुए चीख चीख कर बताती है कि वह अपने बच्चों से कितना प्यार करती है। कभी प्यारी करके, कभी खुद जागकर उन्हें निंदिया दिलाकर, बेटी हुई तो काजल टिक्की साड़ी बिंदिया से सजाकर, बेटा हुआ तो उसका बढ़ता कद देखकर खुद अभिमान से भर जाती है। ऐसी होती है माएँ। लेकिन इस बार औलाद के अंदर माँ के लिए कितना प्यार है ये जाकर उन्हें बता दीजिए। खोलकर बताइए, दिल खोलकर। हाँ हाँ, डरना नहीं, ना कंजूस होना। अरे आपकी अपनी ही माँ है। हम भी इस एपिसोड को हर माँ हर औरत को डेडिकेट करते हैं। अब देखिए आगे।
कैकई क्रोध में सीता की ओर देख रही थी। ऐसे लग रहा था मानो सीता का इस घर पर कोई अधिकार ही न रहा हो। वह अब केवल जी माजी करने वाली कठपुतली सी बनकर रह गई थी। कैकई सीता के बाल खींचकर बाहर लाती है। क्यों री, मेरे बेटे की दौलत को ऐसे धर्म कर्म के कामों में लगाकर उड़ा रही है? ऐसा कौन सा कुबेर का खजाना मिल गया तुझे?
माँ जी, उस बच्चे के पाँव जल रहे थे, इतनी नाजुक खाल इस तेज धूप में झुलस जाती।
अच्छा, देखूं तो तेरी कितनी नाजुक खाल है। कैकई सीता के पांव से चप्पल छीनकर उसे धूप में खड़ा कर देती है और दरवाजा लगा देती है। कुछ देर में कड़ाके की धूप से सीता के पांव जल उठते हैं, मगर इससे अग्निदेव की परीक्षा समझ सीता उफ किए बिना सब दर्द सह रही थी।
आह माँ, उस बच्ची के भी न जाने कितने दिनों से ऐसे ही पांव जल रहे होंगे। इस संसार में इतनी पीड़ा है, अगर कुछ पीड़ा मैं अपने इन आंसुओं से बटोर सकूं तो मैं बटोर लूंगी माँ।
सीता की माँ की पुकार सुन उधर रसोई में काम कर रही सीता की माँ का कविता का दिल सहम उठता है।
क्या हुआ तुम्हें अचानक? तुम्हारा चेहरा इतना पीला कैसे पड़ गया कविता?
हमारी बिटिया सीता, न जाने ऐसा क्यों लग रहा है कि वो ठीक नहीं है।
माँ के मन का वहम भी तो हो सकता है। सीता निश्चित ही ठीक होगी। चट्टान से मजबूत और हाथ के स्पर्श से भी मुलायम हृदय बन गया है हमारी सीता का। याद है कविता, जब रात में डरावने सपने आते थे, तब हमारी सीता।
रात में जब कविता श्याम सो रहे थे तो नन्ही सीता उनके कमरे में आकर अपने नन्हे हाथों से उन्हें जगाती है।
माँ, बाबा, भूत से डर लग रहा है, क्या मैं आप दोनों के बीच में आकर सो जाऊं?
और सीता दुबक कर माँ बाप के साय तले सो जाती है। वहीं जब सीता जवान हो गई थी और घर गृहस्थी को समझ चुकी थी, तब
माँ बाबा, एक बेटी के लिए उसका सुख सिर्फ माँ बाप के घर में ही पल सकता है, लेकिन बेटी जब किसी के घर की पत्नी, किसी की बहू और माँ बन जाती है तो वह खुद के सुख से पहले घर की शांति, उन्नति को चुनती है। अब आपकी सीता को रात में भूत नहीं सताते, अब आपकी सीता को रात का अंधेरा नहीं सताता, अब आपकी सीता को सूरज का तेज नहीं जलाता, क्योंकि जब तक ये सीता अपने परिवार के साथ है, हर दर्द पहले वो सहेगी, लड़ेगी और जीतेगी भी। आप दोनों मेरी फिक्र ना करें।
कविता श्याम सीता की ऐसी बातें याद कर एक दूसरे की ओर देख मुस्कुराते हैं। मेरी सीता सब संभाल लेगी। उधर सीता के पाँव में जलने के कारण छाले हो गए थे। तभी परी आकर सीता के पाँव के नीचे अपने हाथ लगाती है।
माँ ये लो, अपने पाँव मेरी हथेली पर रख दो, जलेंगे नहीं। माँ मैंने भी चप्पल नहीं पहनी, जब मेरी माँ तकलीफ में है तो मैं भी अपने पाँव जलाऊंगी।
सीता परी का मासूम चेहरा देख उसे चूमती है और अपनी गोद में उठाती है।
नहीं मेरी बच्ची, मेरी गुड़िया की पाँव जलने का मतलब मेरा दूध भी जलेगा। तुझे कैसे तकलीफ दे दूं लाडो? फिर किसी ने सही ही कहा है, माँ का दर्द बेटों से पहले बेटियों तक पहुंच जाता है। बेटियां ही माँ की मलहम हो जाती हैं, जो बिना कहे भी सहलाकर आराम दे सके, जिनसे दुख बांटते बांटते वो दुख भी सुख में बदल जाए। ऐसी होती हैं बेटियां।
सीता आंसुओं से सनी हुई पाँव में ढेरों छालों से भरी हुई कैकई की सजा तो पूरी कर अंदर आ जाती है और रेखा की तस्वीर के आगे हाथ जोड़ती है।
गाय से शेरनी बन गई थी, शेरनी से फिर गाय बन गई हूँ माँ जी, लेकिन ये गाय खूंटे से नहीं बंधेगी, नहीं बंधूंगी।
कैकई सीता को घूर रही थी। सीता कैकई के सामने भी हाथ जोड़ती है और एक फोन करती है।
उस रुके हुए प्रोजेक्ट पर काम शुरू करिए।
सीता कमरे में जाकर पर्स लेकर बाहर आ रही थी कि तभी परी दौड़कर सीता को उसकी चप्पल देती है।
माँ ज्यादा मत चलना, वरना बहुत दर्द होगा।
सीता ध्यान से परी का चेहरा देखती है, जिसमें झलक तो आज भी पूनम की ही थी, लेकिन इंसान की फितरत बदल सकती है। ये सीता के संस्कारों ने साबित कर दिया था।
सीता बैग टांग कर गाड़ी में बैठकर वहां से चली जाती है और कैकई विजय के पास चाय लेकर आती है।
हाँ, मैडम बनी घूम रही है, चेहरे पर एक शिकन नहीं है इसके।
जी जी छोड़ो ना, आपको आखिर सीता क्यों पसंद नहीं है? क्या दिक्कत है? बहुत ही प्यारी बिटिया है सीता।
प्यारी? हाँ भाई, जिसके कदम पड़ते ही इस घर में सिर्फ अनहोनियां हो रही हो, ऐसी सीता प्यारी नहीं चंडाल होती है, चंडाल। पहले मेरे शर्मन के जीवन को हिला डाला, बेचारे अपनी पसंद की लड़की से शादी तक नहीं कर सका।
फिर इस दूसरे के जने हुए पाप को इस हूर की परी को यहाँ उठा लाई।
इसका खर्चा भी हम ही दें, वो भी इस महंगाई के जमाने में।
चलो यहाँ तक भी ठीक था, मगर आके मेरी भाभी भी निकल गई ये चांडाल। उस दिन मैं जान गई थी कि इस सीता के कदम ऐसे ही हैं, जहां जहां गिरेंगे वहां वहां सिर्फ तबाही ही आएगी।
यही गाड़ी रोक दो। विमेन एम्पावरमेंट प्रोजेक्ट की शुरुआत इस छोटे से प्रदर्शनी से करेंगे।
मगर मैडम, यहाँ तो आदमी औरत दोनों हैं, तो फिर सिर्फ वुमन वाला कैसे करेंगे?
तुम मर्द लोग यही तो नहीं जानते सुधीर कि विमेन एम्पावरमेंट होता क्या है। इन मर्दों के बीच खुद के लिए कमाना ही तो असली मजबूती है। देखो इन मर्दों को, कोई जल्लाद सा है तो कोई हर औरत को चुनौती दे रहा है कि हमारे इलाके में रोजगार लेकर दिखाओ, लेकिन फिर भी वो दूर दिखाई दे रही औरतें इन सबको चुनौती देकर अपनी अपनी स्टॉल लगा रही हैं। अब चलो आगे।
सीता अपने जख्मी पांव से हर मर्द की इस चुनौती को कुचलते हुए आगे बढ़ती जा रही थी। वह देखती है कि मर्दों ने चमड़ों की चीजों की दुकानें लगा रही थी। वहीं थोड़ी आगे एक औरत की फूलों की दुकान थी तो एक की कशीदाकारी की, एक ने कपड़ों की लगाई थी तो एक ने पापड़ की।
देखो सुधीर, औरतें मर्द कभी नहीं बनना चाहती क्योंकि उन्हें मर्द जैसा होना ही नहीं है। औरतें बस हर मर्द के अंदर जो एक ममता से भरा नजरिया है उसे जगाना चाहती हैं कि हमारी कला और हमारे भी रोजगार की जरूरत को समाज में अपने बराबर ही समझा जाए। चाहती तो ये पति के पैसे पर ऐश कर सकती थी, मगर इन्हें ऐश नहीं, अपना कमाया कैश चाहिए।
और सीता ने मर्दों वाली स्टॉल पर जाकर चमड़े की बेल्ट देकर उनसे बातें की।
तो आपने यही काम क्यों चुना?
चुना क्या मैडम, हमारा तो काम ही है ये। बाप दादा करते आए थे, अब हम करेंगे, फिर हमारा बच्चा करेगा। और चमड़े का काम ना किया तो फिर क्या ही किया, ये तो फैमिली गिफ्ट ही मानो। <laughs> क्यों सुरेश?
और मैडम जी, आप ये बेल्ट मल्टीपर्पज के लिए भी काम में ले सकते हो। पहले करे पति इस्तेमाल, अगर पत्नी करे कोई भूचा तो इसी को घुमाकर पति दे मारे पत्नी के और कर दे उसकी पीठ लाल। <laughs>
<laughs> अरे वाह, आप तो बोलते ही भी बड़ा अच्छा है। और क्या क्या कर सकती है आपकी बेल्ट?
सीता सब अपनी डायरी में नोट कर रही थी।
मैडम जी, आप थोड़ी समझदार लग रही हैं, इसीलिए आपके लिए तो ये एक्स्ट्रा मल्टीपर्पज होगी। देखो, घर में होगी आपकी बेटी भी। अब बेटियां कभी घर में घूमती अच्छी लगती हैं क्या? हर वक्त खर्चा खर्चा, बस खर्चे का सौदा। तो ज्यादा चू चपट करे तो इससे बेटियों को भी सूद दो, थोड़ी वो डरपोक भी होती हैं बेचारी, दो चार में ही सीधी हो जाएंगी।
अच्छा, अरे वाह, और बेटा अगर नालायक हो तो?
ना मैडम जी ना, बेटा चाहे लायक हो या नालायक हो, है तो आखिर बेटा ना। एक दिन मैंने तो बस उसे मनपसंद की चीज देने से मना कर दिया, तो तभी घर छोड़कर चला गया। मैं तो डर ही गया था, इसलिए बेटे को कभी नाराज मत करना। वो क्या कहते हैं, this belt is only use for ladies. तो मैं पैक कर दूं मैडम जी?
हाँ श्योर, मगर रसीद मेरे नाम की नहीं, महिला थाने पुलिस के नाम से बनाना। सुधीर, इसकी कंप्लेंट करो कि ये आदमी अपने घर की औरतों के साथ मारपीट करता है।
ये सुन सुरेश हिल जाता है और हाथ पांव जोड़ने लगता है। तभी वहां सुरेश की बीवी खाना लेकर आई थी। वह ये सब होता देख सीता के आगे हाथ जोड़ती है। मैडम जी, हमारे मर्द को जाने दो, जैसा भी है शाम को जब घर लौटता है तो लगता है मेरा परिवार पूरा है। मैं मार खा लूंगी चुपचाप, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
देखा सुरेश, औरत अपने पति से मार खाकर इसलिए चुप नहीं रहती कि वो कमजोर है, बल्कि इसलिए रहती है क्योंकि वो बस अपना परिवार बचाना चाह रही है।
सुरेश कुछ समझता कि तभी उसका बेटा आकर उस पर बेल्ट की जोरदार चोट मारता है।
बापू, बोला था अपने गले के सारे पैसे दे मुझे, दारू पीनी है मुझे, पैसे लेने दे मुझे, हट।
और वो अपने ही बाप की कमाई लूट कर वहां से चला जाता है। तभी सुरेश की छोटी सी बेटी दौड़कर आती है और अपने बाबा को सहारा देती है।
देख लिया सुरेश, तुम्हारे कुल के दीपक और इस बोझ सी बेटी में फर्क। यही खर्चे का सौदा ही तुम्हारा सहारा बन रही है और तुम्हारा कमाऊ पूत तुम्हारी बर्बादी।
सीता की बातें सुन सुरेश की आंखें खुल गई थी और वह अपनी बेटी और पत्नी के आगे हाथ जोड़ता है। वहां खड़े सब मर्दों ने नजर झुका ली थी और सभी औरतें सीता के लिए तालियां बजा रही थी।
बहनों, आपने यही काम क्यों चुना?
चुना नहीं बहन जी, हमको तो आता ही यही है। जो जिस काम में माहिर थी उसी की दुकान लगा ली। हमारा काम तो मेहनत करना है, बाकी दिहाड़ी बनाना तो भगवान के हाथ में है।
देखा सुधीर, फर्क यही है एम्पावरमेंट। औरतें अगर कमाना चाह रही हैं तो उन्हें चुनने की दरकार नहीं, बस अपने भीतर की कला पहचानने की दरकार है।
सीता आखिरी स्टॉल पर जाती है तो वहां नन्ही सिया बैठी हुई थी, जिसके हाथ में माटी की गुड़िया थी।
अरे बिटिया तुम? गुड़िया वाली आंटी।
सिया की बातें सुन सीता को अपनी ही याद आती है।
गुड्डा बाबू मेरा। <laughs> हाँ वही, पर तुम यहाँ? मैं और मेरी जानकी माँ यही काम करते हैं, मगर आज उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मैं यहाँ की मालकिन हूँ। अब बताइए क्या दिखाऊं आपको? <laughs> मालकिन जी, आपकी दुकान पर जितनी भी अलग अलग शक्लों वाली गुड्डा या गुड़िया है पैक कर दीजिए।
सिया ये सुन बड़ी खुश होती है और सीता उसे पैसे देकर उसका चेहरा सहलाती है। लग रहा था सिया का बचपन ही लौटकर यहाँ खड़ा हो।
सीता घर लौट जाती है। उस दिन इतना सब हुआ था कि सीता अब थक कर सो ही गई थी, मगर अगली सुबह जल्द ही घर के पीछे बहुत खटर पटर सी हो रही थी। सीता देखती है कि परी उसके पास नहीं सो रही थी। ये देख सीता उसे ढूंढते हुए घर के पीछे जाती है, मगर सीता देखती है कि वहां पूनम खड़ी थी जो परी से बातें कर रही थी। तुम जानती हो मैं कौन हूं बेटा? ओ सीता, आ गई तुम। पूनम सीता को देखकर मुस्कुराती है और परी को थाम लेती है। हेलो सीता। सीता परी के पास पूनम को पाकर सहम गई थी।
माँ, ये आंटी कौन है?
कोई नहीं है परी बिटिया, जाओ अंदर, मुझे इनसे बात करने दो। पूनम सीता को गले से लगाती है। थैंक यू सीता, मेरी औलाद को पालकर इतना बड़ा कर दिया तुमने। मैं तुम्हारा एहसान कैसे चुकाऊंगी? यहाँ से जाकर क्यों आई हो तुम यहाँ, वो भी इतने सालों बाद? यहाँ अब तुम्हारी कोई बेटी नहीं है, चले जाओ पूनम। सीता बस, ये अच्छा बनने वाला नाटक हम दोनों ना ही करें तो सही है। सीधी बात तो ये है कि मुझे मेरी बेटी चाहिए। मैं परी को साथ ले जाने आई हूँ। और तभी अंदर जा रही परी को पूनम हाथ पकड़कर रोक लेती है। ये मेरी प्रॉपर्टी है सीता, मुझे मेरी बेटी वापस कर दे। पता है मैं कितनी गरीबी में जी रही हूँ। एक बहुत अमीर आदमी मेरी बेटी से शादी करने को राजी हुआ है, बदले में वो मुझे बहुत सारा पैसा देगा और फिर मेरी सारी टेंशन खत्म। <laughs> चल परी। एक सेकेंड, प्रॉपर्टी? एक हार्ट मास के बच्चे को तुम प्रॉपर्टी कह रही हो? ये तुम्हारी ही कोख से निकली है पूनम, और तुम इस नन्ही सी जान का सौदा कर रही हो। छी, कितना गिरोगी और। हटो तुम सीता, बहुत हो गया तुम्हारा प्रवचन। चल परी बिटिया, अपनी मम्मी के साथ चल और उसे पैसों से माला माल कर दे। यही तो फर्ज होना चाहिए तेरा। <laughs> तभी वहां कैकई भी आ जाती है जो सारा तमाशा देख रही थी। शाबाश, बहुत दिन बाद मेरे मन की चीज घर में हो रही है। ये पाप जहां का है वही जा रहा है। मैं तो कुर्सी लेकर पूरी पिक्चर बैठ के देखूंगी।
छोड़ो मुझे, तुम मेरी माँ नहीं हो। मेरी माँ तो सीता माँ है। माँ मुझे बचाओ इससे, बचाओ।
मगर पूनम सीता को धक्का मारकर जाने लगती है कि तभी उसके सामने शर्मन आ जाता है और पूनम को रोकता है। शर्मन को देख पूनम की आंखों में चमक आ जाती है। शर्मन पूनम का चेहरा सहलाकर अपने कॉलेज के दिन याद करता है।
पूनम, तुम यहाँ?
ओह मेरा शर्मन, आज भी तुम्हारे छूने के एहसास में सारी यादें महकती हैं। विनोद तुम्हारी जगह कभी नहीं ले पाया, कभी नहीं। शर्मन को पूनम का गाल सहलाता देख सीता जलते हुए तकलीफ से अपनी साड़ी अपनी मुट्ठी में भींचती है। तभी शर्मन पूनम का गाल सहलाता हुआ उसके बालों को ठीक करता है और उन्हें जोर से खींच लेता है। आह, आउच! शर्मन इट्स पेनिंग यार।
और वो जो मेरी सीता ज़मीन पर गिर गई थी, क्या वो पेनिंग नहीं था? ये जो तुम हम दोनों की बेटी हमसे दूर लेकर जा रही हो, क्या वो पेनिंग नहीं है? हमारी बच्ची वापस दो।
और शर्मन पूनम की गोद से परी को छीनकर सीता के पास खड़ा कर देता है और खुद भी आकर सीता का हाथ थामता है।
जो गलती बीते कल मैं कर चुका हूँ, वो अब फिर से नहीं दोहराऊँगा। कितना ही लड़खड़ा जाऊँ, पर अपनी सीता का साथ ज़रूर निभाऊँगा।
आज पहली बार लड़ाई में सीता अकेले नहीं नज़र आ रही थी। मगर मैं अपनी बेटी की शादी उस आदमी से ऑलरेडी तय कर चुकी हूँ। अगर उसे परी नहीं दी तो वो हमें पैसे देगा नहीं और ना ही हमें ज़िंदा छोड़ेगा।
और तुम्हारा पति विनोद, जिसके लिए तुम हर पल मुझे धोखा दे रही थी।
भाग गया शर्मन वो, भाग गया। मैं अब मेरे एक छोटे से बेटे के साथ रहती हूँ। उसे पालने के लिए ही मुझे मेरी बेटी की शादी उस बड़े आदमी से करनी है। प्लीज़ मेरी बात मानकर मुझे परी दे दो। परी ये सब नज़ारा देख एकदम डर गई थी। वह रोते हुए सीता से लिपटी हुई थी।
माँ, मुझे इनके साथ नहीं जाना, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, मगर मैं नहीं करूँगी शादी, मैं तो बहुत छोटी हूँ ना।
एरी, क्या छोटी, इस उम्र में तो तेरी माँ की शादी तेरे इस इडियट बाप से भी हो गई थी। ये सुनते ही सीता पूनम के जोरदार एक झापड़ लगाती है।
बस एक और लफ्ज भी नहीं निकालोगी तुम अपनी इस हलक से, बहुत हुआ। पहली चीज, ये तुम्हारी बेटी नहीं है। बेटी को यूँ अस्पताल में झूलते पालने में सोता छोड़कर कोई माँ छोड़कर नहीं जा सकती। जहाँ बेटी को पालने में छोड़ दिया, वहीं अगर बेटा होता तो उसे सोने का पालना बनाकर रख देती ना तुम। अगर कोई माँ ऐसा करती है तो वो माँ कहलाने लायक ही नहीं है। भगवान की ऐसी औरत से उसकी कोख छीन लेनी चाहिए। कहाँ गई थी ये परी को मांगने वाली माँ? शर्मन, जब वो माँ के दूध के लिए तड़प रही थी, दिन दिन भर रोया करती थी, कहाँ गई थी जब ये अपनी माँ की छाती से लगकर ठंड में गर्माहट चाहती थी? मैंने इसे पालने में कोई कसर नहीं रखी, लेकिन अपनी माँ के लिए फिर भी तरसती थी। कहाँ गई थी तुम जब तुम्हारी परी को निमोनिया हो गया था? ओहो बहुरिया, तू कौन सी स्कूल में पढ़कर आई है कि जब देखो लेक्चर देने लगती है? नाम सीता है तो क्या बातें भी सीता जैसी ही करेगी, आदि पुरुष काल वाली। इस पाप को इसको लौटा इस घर पर भी उद्धार कर दे सीता। लड़की जाएगी तो थोड़ा मेरे बच्चे को भी दो पैसे की बचत होगी। बेफिजूल का खर्च गले में डाल रखा है, देख क्या रही है, दे दे इसे पूनम को।
माँ जी बस करो, ये आप क्या?
तू चुप कर, औरतों के बीच में मत बोल। वो देख तेरे बाप को, वो भी खड़ा है ना चुपचाप, तू भी मत बोल।
और बेचारा शर्मन मर्यादा पुरुष के रूप में जाकर विजय के पास खड़ा हो जाता है।
माँ, माँ मेरी बात सुनो, क्या मैं सच में तुम्हारी बेटी नहीं हूँ? मैं पारस की बहन नहीं हूँ?
तभी पारस दौड़कर परी से मिलने आ रहा था।
भाई, मेरा भाई।
मगर कैकई उसे बीच में ही पकड़ लेती है। अरे मोड़े, क्यों जा रहा है उस बाप के पास? वो तेरी कुछ नहीं लगती, कुछ भी नहीं। परी बेटा, सुनो मेरी बात। हमारे घर के मंदिर में किनकी मूर्ति है?
कान्हा की।
कान्हा की माँ कौन थी?
यशोमती मैया। मुझे पूरी कहानी याद है आपकी।
नहीं परी, कान्हा की माँ थी देव की माँ। यशोमती मैया को तो कान्हा जी गिफ्ट में मिले थे और यशोमती मैया ने उस गिफ्ट को अपने दिल से अपना मान हमेशा अपने पास रखा। एकदम वैसे ही मैं कौन हुई?
सीता मैया।
<laughs> हाँ परी, मैं ही हूँ तुम्हारी माँ, जीवन जननी। हर तरह से तुम्हारी माँ सिर्फ मैं। कोई तुम्हें छूकर तो दिखाए। मैं माँ काली भी बन सकती हूँ और सीता से चंडी भी। जाओ तुम, जाओ तुम और भाई बाहर खेलने। सीता कैकई और पूनम की ओर घूर कर देखती है। तो क्या गलत बोल रही है ये छोरी पूनम? तूने भी तो छोटी उम्र में शादी ना कर ली थी। उफ, वो मनहूस दिन, उस दिन से इस घर के उल्टे दिन लग गए थे। भाई ये तो मेरी भाभी भी निकल गई, लेकिन जब तू कर सकती है तो ये लड़की क्यों ना कर सकती बाल विवाह? ये क्यों ना बन सकती बालिका वधू?
क्योंकि जिस अंधे कुएं में मेरे माँ बाप ने मुझे फेंका था, मैं मेरे औलादों को उस कुएं में नहीं फेंकूंगी। मैं इस घर में एक और बालिका वधू नहीं बनने दूंगी। अब फिर से कोई और सीता नहीं बनेगी। आप लोग क्या जानो कि इस उम्र में सीता के साथ क्या क्या हुआ था। खिलौने से खेलने वाली घंटों अपने पति के इंतजार में बैठी रहा करती थी। घंटे महीनों में बदले और महीने बरसों में, और फिर मिला क्या? एक ऐसा पति जो सौत भी साथ ले आया। पर मेरे सास ससुर ने मुझे संभाला, लेकिन आखिर वो बेचारे भी कब तक करते। वो भी बेटे के मोह में मुझे अकेला छोड़कर चले गए।
ये सुन विजय की नजर झुक गई।
जी जी बस करो, रहने दो। सीता जो भी करेगी ठीक ही करेगी।
तंबूरा ठीक करेगी? इतनी बड़ी बातें कर रही है ना जैसे कि घर इसी का हो। हमेशा से इस घर की मालकिन बनने के ख्वाब में ही तो मेरी भाभी को निकल गई है कुलक्षणी। कैकई के कड़वे शब्दों से सीता के हृदय में भारी घाव बन रहे थे, मगर अब भी घर के मर्द चुप्पी साधे खड़े थे। सीता, मैं घुटनों पर आ जाऊं या हाथ जोड़ लूं, मगर मुझे परी का सौदा करने दो प्लीज।
पूनम, एक बार बाहर खेल रही उस मासूम के चेहरे को देखो। तुम इसे बेचने के लिए कह रही हो, जो अपने कपड़े भी अपनी माँ के बिना नहीं पहन सकेगी। उसे तुम एक अधेड़ उम्र के आदमी के बिस्तर पर दुल्हन के कपड़ों में भेज रही हो। छी पूनम, तुम सचमुच औरत ही हो ना।
पूनम नजरें झुका लेती है और तभी शर्मन पूनम के आगे एक चेक लेकर आता है।
ये लो कुछ पैसे, इससे तुम्हें मदद होगी। बस हमारी बेटी का पीछा छोड़ दो।
पर वो पावरफुल आदमी, उसका क्या?
तुम क्यों नहीं बसा ली थी उसके साथ घर? पावरफुल भी है और तुम भी अकेली हो। तुम्हारे तो बेटे का ही भला होगा।
वैसे भी तुम दोनों की उम्र में बराबरी भी है, अच्छी जिंदगी कटेगी पूनम। पूनम को सीता की बात पसंद आ जाती है और वो शर्मन से चेक लेकर जाने लगती है और जाते जाते खेल रही परी के सिर पर हाथ फेरती है, मगर परी अकड़कर उसका हाथ झटक देती है।
हाँ, पूतना राक्षसी, दूर हटो मुझसे।
ये सुन सीता बड़ी खुश होती है और पूनम बेचारा सा मुंह लेकर वापस लौटकर उस आदमी के सौदे के बदले खुद ही शादी करती है। पर कुछ खेल खेलते खेलते पूनम ने अपनी जिंदगी बसा ही ली थी।
अब सब ठीक है, ठीक है ना जीजी?
क्या भंगार ठीक है, मुझे सीता की अकड़ को चकनाचूर करना ही है। अरे क्या तकलीफ है छोटी उम्र की शादी, हमारी अम्मा ने ना कराई थी, हमने भी तो करी थी। शादी तो घर में खुशियां लाती है और वैसे भी इस घर में सिर्फ मातम ही बसता है, क्योंकि ये कुल्टा मेरी भाभी निकल गई। हाँ माँ जी, मैं सुन चुकी हूँ, दिन में दस बार यही सुनती हूँ कि मैं अपनी माँ जैसी सास को निगल चुकी हूँ, और ये सच भी है। सीता, वादा कर, तू जीजी को मेरी जगह मानकर उनकी सब बातें सुनेगी। जिस तरह मेरी प्यारी बिटिया बहू रही है, वैसे ही उनकी भी बनकर रहना। जब हमारे पास कोई नहीं था तो कैकई जीजी ने ही हमें संभाला था। बहुत एहसान है उनके हम पर। आज वो चुकाने का समय आ गया है। आज से तेरी एक सांस जा रही है, पर एक सांस आ भी रही है। वादा कर सीता।
मैं वादा करती हूँ माँ जी। कैकई माँ जी, अगर जहर का प्याला पीने को भी कहेंगी तो मैं पी लूंगी, मगर कभी आपके परिवार को लज्जाने नहीं दूंगी।
और रेखा सीता के सामने ही दम तोड़ देती है। कुछ वादे आपके लिए गले का फंदा बन जाते हैं, वैसे ही कैकई के लिए रेखा को किया गया वादा सीता की जान रोज ले रहा था। शर्मन, विजय, मेरी तो उम्र हो रही है और मुझे मेरी पसंद की बहू चाहिए। मैं जल्द से जल्द पारस की शादी होते देखना चाहती हूँ और मेरी बालिका वधू मैं खुद चुनूंगी। ये सुन सबके मुंह खुले के खुले रह गए। कोई भी इस बात के लिए नहीं मानता तो कैकई कमरे में जाकर लटकने के लिए फांसी का फंदा तैयार कर लेती है और कुर्सी पर चढ़ जाती है। कैकई को ऐसा देखकर सब डर जाते हैं।
ठीक है जीजी, जैसा तुम चाहती हो होगा। पारस का ब्याह होगा, जल्दी ही होगा। हाँ होगा माँ जी। सीता, आखिर इसमें दिक्कत क्या है? करने दो माँ जी को अपनी इच्छा पूरी। तुम्हें भी तो इतनी अच्छी जिंदगी मिली थी। पारस की बाल वधु के साथ भी ऐसा ही होगा। हाँ माँ जी, हम सब मान गए हैं। आप ही पसंद करना हमारे बेटे के लिए अपनी बालिका वधु।
सब कुछ रिपीट हो रहा था। सीता ना चाहते हुए भी चीजें अपने काबू में नहीं कर पा रही थी। लेकिन कहते हैं ना, जब घर में लग रही आग को बुझा ना सको तो दूर मैदान में कुर्सी डालकर बैठ जाना चाहिए और पॉपकॉर्न के साथ अपनी बर्बादी का तमाशा देखना चाहिए। वही हालत सीता की भी थी। सीता शर्मन की बात सुन हंसते हुए बाहर चली जाती है।
अच्छी जिंदगी। <laughs>
<laughs> शर्मन। सीता चलते हुए उसी प्रदर्शनी वाली जगह पहुंचती है जहां उसकी नजर बार बार सिया को तलाश रही थी। तभी उसे एक स्टॉल के पीछे कुछ आवाजें आती है।
छोड़ो मुझे अंकल, मुझे दुख रहा है, जाने दो अंकल। नहीं।
उधर घर में कैकई ने एक बड़े घर की बेटी को पारस के रिश्ते के लिए उसके माता पिता के साथ घर में बुला भी लिया था। तभी घर की घंटी बजती है और पारस दौड़कर दरवाजा खोलता है तो दरवाजे पर सीता खड़ी थी, जिसके पास नन्ही सिया थी, जो पारस को देख मुस्कुरा देती है। सीता अपनी जैसी एक परछाई को लेकर दरवाजे पर खड़ी थी। पारस सिया को देखकर बहुत खुश होता है।
माँ, ये लड़की तो बहुत सुंदर है, देखो शीला।
और शीला, जो खुद एक छोटी बच्ची थी जिसका पारस के लिए रिश्ता आया था, वह सिया की ओर देखती है। सिया की मासूम आंखें एक टक सबको घूर रही थी।
हाँ, इसमें क्या सुंदर है, नॉर्मल सी लड़की ही तो है। इसके तो कपड़े भी सड़क के हैं और ये भी।
शीला बेटा, ऐसा नहीं बोलते। भाई साहब, आप अपनी बेटी को समझाइए ना।
मगर शीला के माँ बाप की नजरें तो दौलत के नशे में खुल ही नहीं रही थी।
सही तो बोल रही है शर्मन जी हमारी बेटी। सड़क के लोग भी कोई सुंदर होते हैं क्या? ऐसे लोगों को हम तो हमारे यहाँ नौकरी रखते हैं।
<laughs> भाई साहब, उसी काम के लिए तो लाई है हमारी बहू, है ना सीता?
कैकई सीता की ओर घूर कर उसे इशारा करती है।
<laughs> कौन है ये लड़की सीता बिटिया? ये सिया है, जानकी की सिया।
सीता सिया से मिलने उसकी स्टॉल पर जाती है कि तभी उसे वो वहां नजर नहीं आती। अचानक सीता के कानों में सिया के चिल्लाने की आवाज पड़ती है।
छोड़ो भीमा अंकल, मुझे छोड़ दो, मुझे दर्द हो रहा है। आह माँ, छोड़ दो।
ऐसे कैसे छोड़ दूं? तेरी माँ जो तुझ पर कर्ज छोड़कर गई है, उसे किसी को तो चुकाना पड़ेगा ना। अब तेरा ये कच्चा बदन ही तो है जो थोड़ा बहुत कीमत चुका सकता है।
सीता ये सब सुनकर रोष में भरकर दुकान के पीछे गई तो देखती है एक बड़ी उम्र का सांड जैसा आदमी नन्ही सिया को नोच रहा था।
छोड़ दो इसे, चाहती तो मैं पैसे तुम्हारे मुंह पर अभी फेंक सकती हूँ, मगर तुम जैसे दरिंदे के मुंह पैसों से नहीं, पुलिस के डंडों से ही बंद होंगे। रुक तू नीच कहीं का, और ये खा मेरी जूती।
सिया डरकर सीता से लिपट जाती है और सीता अपनी जूती भीमा के ऊपर फेंक पुलिस को बुला लेती है। पुलिस भीमा को पकड़कर ले जाती है।
मैडम, आप नहीं होती तो वो अंकल मुझे मारते ना।
नहीं बच्ची, कोई तुम्हें कुछ नहीं करेगा। वैसे तुम्हारी जानकी माँ कहाँ है?
जानकी माँ तो चली गई अपने राम जी के पास। मैडम, उनको बहुत तेज बुखार हुआ था, मैं उनकी दवाइयों के लिए बहुत दौड़ी, आपके दर पर भी आई थी, पर वो नहीं बच सकी और फिर उनकी जगह मैं ही यहाँ मजदूरी करने लगी।
सीता इतनी छोटी सी जान की पीड़ा और संघर्ष देखकर अंदर से विलाप कर रही थी।
मैडम, मुझसे गुड़िया खरीदो ना, पैसे मिलेंगे तो रात में खाना खा लूंगी मैं, प्लीज।
सीता तभी कुछ पैसे सिया को देकर उसका चेहरा सहलाती है और सिया पैसे लेकर खुश होकर जाने लगती है। तभी सीता देखती है कि वहां खड़े बाकी आदमी भी उस नन्ही सी जान को अब वही वहशी नजरों से देख रहे थे।
रुको सिया, इधर आओ। क्या मेरे साथ मेरे घर चलोगी? क्या घर? वो भी आपकी? पर आप कौन? और मेरा तो खुद का घर है। हाँ, थोड़ा छोटा है, मगर मैं खुद साफ करती हूँ उसे। <laughs>
इतनी मासूमियत भरे जवाब सुन सीता सिया को गोद में उठाकर लाट करती है।
मैं कौन? जैसे तुम्हारी जानकी माँ थी वैसी ही मैं सीता माँ हूँ, और तुम इस माँ के घर चलोगी, ठीक है? पर मैं ये फटे कपड़े बदल लूँ मैडम? हाँ, मैडम नहीं, माँ कहो। और कपड़े क्यों बदलने हैं? मुझे तुम्हारी पहचान से कोई आपत्ति नहीं है, तो तुम्हें भी अपने इस रूप से कोई शर्म नहीं आनी चाहिए। सिया कौन है, कहाँ से आई है, सबको जान लेने दो।
और सिया ने अपने नन्हे हाथों से उसकी उंगलियां थाम कर चलना शुरू किया और सीता की घर आ गई।
सिया नाम है तुम्हारा? बहुत सुंदर नाम है, बिल्कुल तुम्हारे चेहरे के जैसे। आओ ना सिया, अंदर आओ।
सीता अपने बेटे के इस विनम्र स्वभाव से खुश होती है। परी भी सिया को बहुत प्यार से स्वागत करती है। सिया ये देख गदगद हो गई थी, मगर अचानक पारस सिया के करीब आकर बाल बुद्धि में उसके गालों पर स्वीट से किस कर देता है।
बिल्कुल गुड़िया जैसी लगती हो तुम तो सिया, और मैं तो मेरी गुड़िया को ऐसे ही प्यार करता हूँ।
कहकर ये देख भड़क उठती है। बस मिल गई नौकरानी, और नौकरानी से दो गज की दूरी बनाकर रखते हैं। ए शर्मन के छोरे, सुन ले बात, दूर हट यहाँ से। ए लड़की, जा जाकर रसोई संभाल।
माँ जी, पर सिया को तो मैं।
बस सीता, बहुत मनमाली चला ली तूने। पहले इस पाप की पुड़िया परी को यहाँ ले आई और अब इस सड़क से उठाकर इस कचरे के पिटारे को भी हमारे ही घर फेंकना है तुझे। और क्या चाहती है, सच सच बता दे। इस घर में खुशियां नहीं आने देना चाहती क्या, जो मेहमानों के सामने हमारी इज्जत की फजीती करने पे तुल रही है बरसों से। सीता कैकई की फटकार से सहम गई थी।
जी जी बस करिए।
सीता तुम अंदर जाओ, गलती किसी की भी हो मगर एक को तो झुकना ही पड़ता है। जाओ अंदर जाओ।
शर्मन ने आज फिर से सीता को कॉम्प्रोमाइज करने को कह दिया था, पर आखिर क्यों? मर्द को आखिर दिक्कत क्या होती है पत्नी और परिवार के दोनों पक्षों को बराबर रखने में? अगर गलती बड़ों की है तो हम छोटे भी कभी कभी अच्छे के लिए उन्हें कह सकते हैं, ना कि मेरी बीवी गलत, बस आप बड़े लोगों का नजरिया गलत है। सीता बेचारी रोते हुए अंदर चली जाती है।
मर्द आखिर क्यों दब जाते हैं परिवार के फैसलों तले? मुझे ऐसा लगता है शायद वो परिवार और बिखरने से बचाने के लिए ऐसा करते हैं, मगर बचाते बचाते तो आखिर में सब बिखर ही जाता है ना।
माफ कीजिए, ये तो घर घर की कहानी है, आप लोग समझते ही होंगे। ये सब तमाशा देख शीला की माँ बाप एक दूसरे के कान में खुसर फुसर करते हैं।
मुझे तो लगता है शीला के लिए जगह सबसे उत्तम है। हाँ, और जब घर में इतने लफड़े हैं तो हमारी बेटी तो दौलत में अपने आप ही राज करेगी। सीता की चलती नहीं, बेटे की चलने नहीं देंगे। और इस परी से क्या डरना, ये तो लड़की है, चली ही जाएगी।
ए जी, आपने ठीक ही बोला, और कलेश रहेगा तो हमारी बेटी व्यस्त भी रहेगी। वैसे भी आग में घी डालने वाला काम तो मैं खुद ही इसे सिखा दूंगी, तो ये रिश्ता डन करते हैं।
अच्छा जी, हमको रिश्ता पसंद है जी, मगर एक शर्त पर। आपके परिवार के मसले और घर में यूं लड़कियों का खुला आना जाना देख हम रिश्ता जल्दी करना चाहते हैं, ताकि हमारी बिटिया की सीट तो इस घर में पक्की हो जाए।
अरे अरे जी, इसमें दिक्कत क्या है, बच्चों की तो कल ही शादी करवा देते हैं, चट फेरे पट बाल वधु हमारी। क्यों शीला, पारस पसंद है ना?
वो सब तो मैं कर लूंगी ओल्ड लेडी, मगर ये बताओ मुझे वीडियो गेम्स मिलेंगे या नहीं इस घर में? You know ना dad, I love video games.
Sheila बड़ी नखरे वाली बच्ची थी, कहकर ये देख और खुश होती है। इसे तो मैं अपनी खास बनाकर रखूंगी और फिर मैं देखूंगी कि कैसे ये सीता इस घर पर अपनी हुकूमत चलाएगी। देख रही है ना रेखा, तेरे घर को अब मैं स्वर्ग बनाऊंगी। सीता के कानों में बाहर के शब्द गूंज रहे थे। वो कान बंद कर कर सामने लगे कांच पर अपना हाथ जोर से पटकती है।
आह, क्यों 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 माँ जी, क्यों लिया आपने मुझसे वो वादा कि चाहे जो कुछ भी हो जाए कैकेयी माँ जी की बात ही घर का आखिरी फैसला होगा। आज पहली बार इतना बेबस महसूस हो रहा है मुझे। जो चीज मैं किसी और के साथ नहीं होने देना चाहती थी वही चीज मेरे बच्चों के साथ हो रही है। पर क्यों? ये किस कर्मों की सजा है भगवान?
सीता विलाप करके रो रही थी। उसके हाथों से खून बह रहा था। दरवाजे पर खड़ी सिया एक टक बस देखे जा रही थी।
माँ जी, मैं नहीं जानती कि ये सब क्या चल रहा है, पर माँ कहती थी कि मन का हुआ तो अच्छा और मन का ना हुआ तो और भी अच्छा, क्योंकि उसमें ईश्वर की मर्जी छिपी होती है और ईश्वर कभी कुछ गलत कर सकते हैं क्या? हो सकता है कि कुछ और बहुत गलत होने वाला हो, इसके लिए शायद ये छोटा सा गलत ही होने दिया भगवान ने। जैसे शायद मेरी माँ और किसी गंभीर बीमारी से दर्द में मरती, पर भगवान जी ने उन्हें कम दर्द देकर ही अपने पास बुला लिया और तभी तो आज मैं यहाँ खड़ी हूँ।
सिया के इन बातों ने सीता के मन पर गहरा असर कर दिया था। वह सिया को सीने से लगा लेती है और सिया सीता की पट्टी करती है। तभी वहां परी भी आ जाती है।
आज से तुम हमारी गैंग का हिस्सा हो और मिशन ये रहेगा कि उस खड़ूस कैकेयी दादी को खूब परेशान करना है। तुम खाना बनाया करोगी ना सिया? हाँ, माँ कहती थी मैं इतनी सी होकर भी लोगों के पेट के स्वाद से गुजर दिल के भीतर तक जाकर बैठ सकती हूँ।
दिल के अंदर नहीं, टॉयलेट में जाकर बैठना है।
हैं? क्या?
हाँ, दादी के खाने में खूब मसाला और मिर्च डालोगी तो वो टॉयलेट में ही तो बैठेंगी, और फिर सभी मसालों के असर से खूब आतिशबाजियां होंगी, धूम धूम धड़ाम। <laughs> परी, तुम तो बहुत मजाकिया हो। <laughs>
परी और सिया ने एक पल में सीता के चेहरे पर हंसी का फुवारा ला दिया था। सीता दोनों को गले लगा लेती है।
अब देखा दोस्तों आपने, आखिर क्यों बेटियां माँ के बिन कहे उनका गम समझ जाती हैं।
सीता पारस और शीला के रिश्ते को अपना लेती है और शीला का सर सहलाती है।
शीला बेचारी की क्या गलती, जब सभी जल्लाद हो रखे हैं तो ये बकरी तो कटेगी ही, पर मैं इसकी सास नहीं माँ बनूंगी। क्या है आंटी, बालों को मत छुओ ना, आपके हाथ गंदे हैं, मेरे बाल खराब हो जाएंगे।
बड़ों के प्रति शीला का व्यवहार बिल्कुल ठीक नहीं था और अगले दिन घर में मंडप सज जाता है और सब सुंदर कपड़ों में तैयार थे। शीला अभी दुल्हन बनकर आई नहीं थी, बट सिया ने अपनी वही फटी फ्रॉक पहनकर काम करना शुरू कर दिया था। सिया सीता को जूस देने जाती है। सीता सिया को देख हैप रह गई।
अरे बिटिया, कितनी सीधी हो तुम, जश्न के माहौल में भी यही कपड़े और फिर से काम। सुनो, कैकई दादी तुमको नौकरानी समझती है मगर मैं नहीं, तो मेरे लिए तुम मेरी बेटी ही हो।
सीता अलमारी से एक सुंदर सी ड्रेस निकालती है और उसे दे देती है।
माँ जी, ये परी की ड्रेस है क्या? नहीं, मेरी है, जब मैं तुम्हारी जितनी थी तब की, और आज तुम यही पहन रही हो। और ये रहा तुम्हारा छोटा सा पर्स। अब लगेगी मेरी सिया एकदम हाई फाई मैडम। <laughs>
सिया ये सुन शर्मा जाती है और कपड़े बदलकर बाहर आती है कि तभी पारस को सिया के साथ मस्ती सूझती है और वो सिया का पर्स लेकर भाग जाता है। सिया भी उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे भागती है और भागते भागते दोनों अग्नि वाले मंडप के चारों ओर चक्कर लगाने लगते हैं, कभी आगे कभी पीछे। सबकी नजरें दोनों पर पड़ती है। सत्यानाश, अरे ये दोनों क्या कर रहे हैं? अरे पंडित जी रोको इन्हें। कैकई की तो सभी प्लानिंग पर पानी ही फिर रहा था। तभी शीला और उसका परिवार भी आ जाता है और वो पारस और सिया को बाल बुद्धि में फेरे लेते हुए देखते हैं।
उफ, ऐसे राउंड राउंड करना is so middle class. Paras, मेरा पर्स दो ना, मुझे सीता माँ ने दिया है।
पर्स लेना है तो मुझे पकड़ कर दिखाओ।
तभी सिया पारस को पकड़ लेती है, पर पारस पलटकर सिया को धकेल ही रहा था कि दोनों वही मंडप के करीब जा गिरते हैं जहां रखी पूजा की थाली पर पारस का हाथ लगता है। उसके पूरे हाथ में लाल सिंदूर लग गया था। सिया और पारस दोनों जमीन पर गिरे हुए हंस रहे थे। सीता शर्मन चुप होकर बस देख रहे थे। कैकई तो समझ ही नहीं पा रही थी कि क्या हुआ।
ए हे, खड़े हो दोनों जने, और नौकरानी तेरी इतनी हिम्मत कि तू मेरे छोरे के ऊपर ऐसे कूदेगी। कैकई पारस और सिया को उठाती है कि तभी पारस देखता है कि सिया के बाल खराब हो गए थे और उसमें फूल फंसे थे। ये देख पारस सिया के करीब आकर उसके बालों में हाथ डालकर उसे ठीक करता है और सिया की मांग सिंदूर से सज जाती है।
ये क्या, ये तो विवाह संपन्न हो गया, फेरे भी हो गए और मांग भी भर गई। आज से ये दोनों पति पत्नी हैं।
ये सुन कैकई का सिर चकरा गया और शीला के घर वाले भड़क कर वापस लौट गए। तेरी ये मजाल, सड़क छाप लड़की, सब बर्बाद कर दिया ना तूने। जब तेरी कोई पहचान ही नहीं तो मैं तो ये शादी नहीं मानती। रुक, तुझे तो मैं सबक सिखाती हूँ। और कैकई सिया पर हाथ उठाने ही वाली होती है कि तभी सीता आकर कैकई का हाथ पकड़कर झटक देती है।
बस बुआ जी, अब और नहीं। हाँ सही सुना बुआ जी, क्योंकि आप माँ के दर्जे में फिट ही नहीं हो सकी। माफ करना माँ जी, मैं आपका दिया वचन अब और नहीं निभा सकूंगी। स्वर्ग नहीं नरक कर रही है आपकी ये जीजी मेरे संसार को। ना जाने ऐसा कौन सा जहर का सेवन करके आई है कि जब देखो जहर ही घोलती रहती है।
तभी रेखा की तस्वीर से हार गिर जाता है।
देखा बुआ जी, माँ जी भी स्वर्ग से आपको बाहर का रास्ता दिखा रही है।
इस दो कौड़ी की सड़क छाप लड़की के लिए मुझसे पंगा ले रही है तू। देखा शर्मन, विजय देख रहा है ना तू?
जी जी, मेरे बच्चे जो कहेंगे वैसा ही होगा। और सड़क छाप ये बच्ची नहीं, आपकी सोच है बुआ जी।
सबके सब बर्बाद होंगे और वो भी तेरी वजह से लड़की।
बस अब और नहीं, ये मेरी बहू है। कैकई, मैं चाहती नहीं थी कि इस घर में एक और सीता आए, मगर अभी कुछ देर पहले मैंने एक बहुत सुंदर बात सीखी कि इंसान के मन का हो तो अच्छा और मन का ना हो तो और भी अच्छा। ना चाहते हुए भी घर में एक बालिका वधू आ ही गई, लेकिन ये मेरी बहू नहीं मेरी बेटी है। इसे मेरी बेटी की तरह बड़ा करूंगी। मुझसे भाग्यशाली तो कोई है ही नहीं। कोख से बेटी ना जनकर भी मेरी झोली में दो दो बेटियां आ गई।
सिया और परी सीता के गले लगती हैं।
और जी जी, सीता ने नहीं निकला मेरी रेखा को, इस नियति ने निकला। आप जा सकती हैं, जहां भी रहना सुखी रहना।
और कैकई अपना सा मुंह लेकर घर छोड़कर चली जाती है। रेखा की तस्वीर में एक सुकून नजर आ रहा था। सीता और बाकी परिवार रेखा की तस्वीर के आगे हाथ जोड़ता है और इस तरह बालिका वधू का नया जन्म हो गया था। वैसे तो सिया की आगे की यात्रा भी सीता की तरह ही संघर्ष से भरी थी, मगर आप लोगों के घटते प्यार के चलते बालिका वधू का सफर यहीं खत्म होता है। दोनों सीजन को खूब प्यार दीजिए, शायद सीता कभी लौट कर आ सके। तब तक के लिए देखते रहिए love city. Thanks for watching.